Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 81 को आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले मैं 81 क्वेश्चन तक का जो वीडियो पहले ही अपलोड कर चुका हूं, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। हम 100 क्वेश्चंस का सीरीज़ आपको करा रहे हैं जो कि आपके लास्ट ईयर TET exam में जो मैथ के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिए। ओके, जिन बच्चों ने अभी तक नहीं वीडियो देखे 81 क्वेश्चन तक के, प्लीज़ जाके देख लीजिए। सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जितने की आपके एग्जाम में अभी तक पूछे गए। हर एक वीडियो में एक नया क्वेश्चन है, कोई भी रिपीटेड क्वेश्चन नहीं है। तो चलिए आज हम इस 82 को भी आज कंप्लीट कर लेते हैं। ओके, तो देखो 82 क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, माइनस सेवन और माइनस थ्री के बीच में स्थित पूर्णांकों का गुणनफल आपका क्या होगा, ये आपको बताना है। ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने दोनों लैंग्वेज में लिख रखा है, मैं इसको भी रीड कर देता हूँ। The product of the integers lying between the minus seven and minus three is. Okay, तो ये क्वेश्चन आपसे CTET 2015 में आपसे पूछा गया है। सेम यही क्वेश्चन यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया था, प्रोडक्ट एंड अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है CTET 2011 में, उसमें आपसे योगफल पूछा गया है, सम यानी कि। ओके, तो चलिए देखते हैं ऐसे क्वेश्चंस को कैसे हम करते हैं। तो नाउ क्वेश्चन में बोला गया माइनस सेवन और माइनस थ्री, बोला गया माइनस सेवन और माइनस थ्री के बीच में जितने भी पूर्णांक आपके आते हैं, तो कौन कौन से पूर्णांक यानी कि इंटीजर्स आते हैं, माइनस सेवन हो गया, माइनस सिक्स हो गया, माइनस का फाइव, माइनस का फोर एंड माइनस का थ्री। हम कह सकते हैं सेवन और थ्री के बीच में आपके तीन पूर्णांक संख्या यानी कि थ्री इंटीजर्स आपके लाई करते हैं। वो तीनों इंटीजर आपके माइनस सिक्स, माइनस का फाइव, माइनस का फोर। अब आपको क्या करना है, इन तीनों इंटीजर्स का आपको आपस में मल्टीप्लाई कर लेना। जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो you will get five six thirty, thirty four जो आपका आएगा वन ट्वेंटी। ओके, अब बात करते हैं साइन की, साइन प्लस आएगा या माइनस। अब काउंटिंग कर लीजिए वन टू थ्री। अगर ऑड नंबर में माइनस होता है तो आपका आंसर में माइनस आएगा। ओके, इवन में होता तो आपका माइनस नहीं आता। ओके, तो हमारा जो यहाँ पे आंसर जो करेक्ट होगा वो आपका हो जाएगा माइनस का वन ट्वेंटी, यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो आपका सी करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद है आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये क्वेश्चन आपसे CTET 2011 में पूछा गया था, जैसे कि मैंने आपको बताया था। तो ना अब इसको भी हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए जिन बच्चों ने पहले ही मैं बता रहा हूँ, जिन बच्चों ने अभी तक क्वेश्चन की वीडियो नहीं देखी है एट्टी वन की, प्लीज़ आके देख लीजिए। अब कम से कम समय आपका एग्जाम में बचा है, जितनी सी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तैयारी हो सके एग्जाम को लेकर तो उतना ही अच्छा होगा। सारे क्वेश्चन आपसे प्रीवियस ईयर TET exam में पूछे गए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे क्या हो सारे बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं सब लोग देख लें, सब अच्छी तरीके से अपने पेपर को दे के आएँ, ठीक है। तो चलिए इसको भी हम सॉल्व करते हैं। माइनस फाइव और माइनस टू के बीच स्थित पूर्णांकों का योगफल आपको बताना है, ठीक है। हो सकता है इस बार आपसे मे बी पॉसिबल ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए। ओके, माइनस फाइव और माइनस टू आपसे नंबर दिए गए माइनस का फाइव, माइनस फाइव और माइनस टू के बीच में कितने आपके इंटीजर्स लाई करते हैं, माइनस का फाइव, माइनस का फोर, माइनस का थ्री और माइनस का टू। ओके, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं माइनस फाइव और टू के बीच जो इंटीजर आपके लाई करते हैं वो सिर्फ ओनली हैं आपके माइनस का फोर और माइनस का थ्री। और आपसे इन इंटीजर का आपसे क्या पूछा गया है, योगफल। योगफल का मतलब या इनका सम आपको बताना है, ठीक है। Minus four plus minus three ये आपको बताना है, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए समझाने में मुझे टाइम लग रहा है, लेकिन आप जब समझ जाओगे तो विद इन सेकंड में आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो देखिए प्लस माइनस आपका माइनस होता है, तो जब आप इनको ऐड करोगे तो यू विल गेट माइनस का सेवन। अब आप अपना ऑप्शन को चेक कर सकते हो, जो आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ओके, उम्मीद है एंड आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ वीडियो को वापस से प्ले करके देख लीजिएगा। अगर मैं दोबारा समझाऊंगा तो वीडियो ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले एक वीडियो में एक और नए क्वेश्चंस के साथ, एक और नए कॉन्सेप्ट के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.